हेलो नमस्कार जी, मैं आपका दोस्त BHOOPENDER TATLA. आज हमारे सामने जो बाइक खड़ी है यह कोई साधारण बाइक नहीं है, बल्कि दुनिया की ये पहली बाइक है जो सीएनजी से चलेगी। और इस बाइक को लॉन्च किया है बजाज ने, एक सौ पच्चीस सीसी इंजन के साथ इसे मार्केट में उतारा है। और बजाज ने इस बाइक को मार्केट के अंदर freedom नाम से लॉन्च किया है। और इस बाइक के लिए मेरा ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि ये दुनिया की पहली सबसे लंबी सीट वाली बाइक रहने वाली है। और मैं अब आपको बाइक दिखाता हूं। बाइक देखने पर कहीं भी आपको सीएनजी टैंक आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा। तो चलो मैं अब आपको दिखाता हूं इसका सीएनजी टैंक। जब आप इसकी लंबी सी सीट है ना, इसको जब आप ओपन करोगे तो इसके नीचे अपने को मिलता है इसका दो लीटर का सीएनजी टैंक। और इस टैंक सीएनजी टैंक के पीछे अपने को एक्साइड की बैटरी भी देखने को मिल जाती है और यहीं अपने को टूल बॉक्स भी यहाँ देखने को नजर आ जाता है। और अगर हम बात करें इसके फ्यूल टैंक की, तो अपने को नॉर्मल बाइक की तरह ही इसमें अपने को फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। और जैसे ही आप आम बाइक की तरह इसके फ्यूल टैंक को ओपन करते हो तो यहीं पे ही अपने दोनों नोब आपको देखने को मिल जाते हैं मिल जाती हैं। यहाँ से आप अपनी सीएनजी भी फुल करवा सकते हो और अपना फ्यूल भी फुल करवा सकते हो। और अगर हम बात करें इसके इंजन परफॉर्मेंस की, तो ये हमें एक सौ पच्चीस सीसी इंजन के साथ जो अपने को नौ पॉइंट पाँच एन एम का टॉर्क निकाल के देती है। वहीं अगर हम बात करें इसके ग्राउंड क्लियरेंस की, तो एक सौ पचहत्तर एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस इसमें अपने को देखने को मिलता है।
अगर हम बात करें इसके हैंडल की तरफ तो यहाँ पे अपने को सबसे पहले एक प्यारा सा अच्छा डिजिटल मीटर देखने को मिलता है विद ब्लूटूथ के साथ में। वहीं अगर हम बात करें इसके हैंडल पे कंट्रोल की तो यहाँ पे अपने को एक प्रॉपर स्विच मिलता है जिससे आप अप, फ्यूल फ्यूल में भी शिफ्ट करते हो और सीएनजी के अंदर भी चला सकते हो। तो जब आपको फ्यूल खत्म हो जाए तो इससे आप सीएनजी में चला सकते हो, सीएनजी खत्म हो जाए तो फ्यूल में चला सकते हो। तो यहाँ पे अपने को प्रॉपर एक अच्छी क्वालिटी के अंदर यहाँ पे स्विच देखने को मिल जाता है और इसी के नीचे अपने को फोन रिसीव करने के लिए भी स्विच देखने को मिल जाता है। बाकी अपने को आम बाइक की तरह ही अपने को हेडलैम्प के, टर्न इंडिकेटर के, सेल्फ स्टार्ट के बाकी कंट्रोल यहाँ पे देखने को नजर आ जाते हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें इस बाइक के एग्जॉस्ट नॉइज की तो वो अपने को जो अपनी आम जो फ्यूल वाली बाइक आती है सेम उसी तरह अपने को नॉइज सुनाई देती है। तो चलो मैं आपको सुनाता हूँ, देखते हैं कि किस तरह की इसमें आवाज अपने को देखने को मिलती है। तो चलो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस बाइक के वेरिएंट की, कलर की और प्राइस की बात है। तो मैं आप लोगों को बता दूं इस बाइक के अंदर अपने को तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं और वो भी डिफरेंट कलर ऑप्शन के साथ में। और मैं आप लोगों को बता दूं इसका जो बेस मॉडल है उसका प्राइस रहने वाला है पिचानवे हजार। मैं बात कर रहा हूं ex showroom प्राइस की, ना कि ऑन रोड की। वहीं अगर हम बात करें इसके मिड वेरिएंट की तो वो मिलने वाला है अपने को एक लाख पांच हजार में, और आप टॉप मॉडल की तरफ जाओगे तो वो मिलेगा एक लाख दस हजार का। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताना।